कुछ ऐसी चीज़ें बड़े मियाँ छोटे मियाँ को लेके, बड़े मियाँ छोटे मियाँ के सॉन्ग को लेके कुछ अपडेट्स आई है, उसको लेके भी बात करेंगे। और बहुत से लोग मुझे ये पूछ रहे हैं कि भाई क्या बड़े मियाँ छोटे मियाँ का एडवांस बुकिंग एक मंथ पहले शुरू होगा? ये पॉसिबल ही नहीं है मेरे भाई। सबसे पहली आपको मैं एक बात बता देता हूँ, हमेशा ये चीज़ याद रखना कि जित-, जितनी बड़ी फिल्म होती है ना, कितनी भी बड़ी फिल्म हो, उसका जो एडवांस बुकिंग, अगर वो हॉलीवुड की ना हो बाय the way, क्योंकि मुझे याद है शायद अवतार टू जब आई थी उसका एडवांस बुकिंग तो बहुत पहले शुरू हुआ था। कोई तो फिल्म थी, मैं ज़्यादा हॉलीवुड को फॉलो नहीं करता हूँ, अवतार थी या कोई दूसरी थी मुझे याद नहीं है, लेकिन उसका एडवांस बुकिंग एक या डेढ़ महीना पहले शुरू हुआ था। ऐसा नहीं रहता है भाई, और स्पेशली not with Bollywood. एक सिंपल बात है, चार दिन पहले बड़ी बड़ी फिल्मों का एडवांस बुकिंग शुरू होता है। वो जो पठान का एडवांस बुकिंग है ना, वो शायद पच्चीस को रिलीज़ हुई थी ना फिल्म, तो बीस तारीख को शुरू हुआ था या ट्वेंटी वन को, कुछ जगह पे ट्वेंटी वन के बाद ही शुरू हुआ था। जितनी बड़ी फिल्म होती है ना, बेटर रहता है कि जितना लेट हो उसका एडवांस बुकिंग। अब यहाँ पे क्या है कि क्लैश है, अब क्लैश है तो भाई एडवांस बुकिंग हो सकता है कि जल्दी खुले, क्योंकि मुझे याद है आ, Gadar two versus O M G two चल रहा था वहाँ पे, बराबर है, और गदर टू और ओ एम जी टू दोनों ने दस दस दिन पहले ओपन किया था एडवांस बुकिंग। अब यहाँ पे एक चांस है दस, अब क्यों बोल रहा हूँ देखो, वैसे अगर देवारा रिलीज हो जाती, हालांकि वो पोस्टपोन हुई है, तो शायद ये पाँच तारीख से ही एडवांस बुकिंग शुरू कर देते देवारा के बाद, देवारा रिलीज होने के बाद। पर यहाँ पे एक मौका ये है कि अगर बीच में कोई बड़ी फिल्म नहीं आ रही है पाँच तारीख को, और ये Maidaan और बड़े मियाँ छोटे मियाँ अगर सच में दस तारीख को कंफर्म, बड़े मियाँ छोटे मियाँ तो है, Maidaan का भी शायद कंफर्म है, तो, तो भाई ये लोग दस दिन पहले शुरू करेंगे, जैसे ओ एम जी टू और गदर टू का हुआ था। तो ऐसे में आप ये मान के चलो कि फर्स्ट अप्रैल को एडवांस बुकिंग आपको देखने को मिलने वाला है, ये कंफर्म चीज़, कुछ चेंज नहीं होने वाला है। पर अगर जो लोग बोल रहे कि भाई एक महीना पहले, कुछ कमेंट देखे थे मैंने, चाहे वो कितनी ही बड़ी फिल्म क्यों ना हो, आप बोलोगे क्यों नहीं होता है, क्यों नहीं होता है का कोई स्पेशल ऐसा रीज़न नहीं है भाई। बात यह है कि कोई भी फिल्म हो यार, अगर एडवांस बुकिंग अगर आप पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन पहले शुरू करें, और अगर आपको लगता है कि भाई पहले दिन का एडवांस बुकिंग अगर जल बहुत ज़्यादा पहले ही शुरू करें तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ऐसा नहीं रहता है भाई। देखो स्क्रीन्स तो लिमिटेड रहती है ना, कोई भी फिल्म कितनी भी ज़्यादा, और स्क्रीन्स हो, बुक माई शो का इंटरेस्ट हो, लोगों का इंटरेस्ट हो, वो तो लिमिटेड है ना।
आप ये तो नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हो ना कि भाई नहीं नहीं पंद्रह दिन पहले अगर एडवांस बुकिंग हो जाएगा हंड्रेड करोड़ नेट कलेक्शन आ जाएगा, ये कैसे पॉसिबल है? ऐसा नहीं रहता है भाई। तो ऑक्यूपेंसी वगैरह सब कुछ मैं जो एंगल से बोल रहा हूँ, और अगर दस दिन पहले शुरू होता है अच्छी बात है, लेकिन मैं फिर भी बोलूँगा अगर पाँच दिन पहले एडवांस बुकिंग शुरू होता है ज़्यादा अच्छी बात है। I know that किसी को ये चीज़ नहीं समझ आएगी, लेकिन सिंपल सी बात है, क्रेज़ जो रहता है ना, क्रेज़ कि भाई एडवांस बुकिंग पे टूट पड़ती है पब्लिक। कब टूट पड़ती है देखो, अगर एक तारीख से शुरू होता है तो होगा क्या कि भाई चलो ठीक है दस तारीख को है ना फिल्म, चलो कल करेंगे रील बुक, परसों बुक करते, इतना क्या जल्दी है। लेकिन अगर पाँच तारीख को एडवांस बुकिंग, एडवांस बुकिंग शुरू होता है, पाँच क्या मैं तो बोलूँगा सात को, हालांकि होने वाला है पाँच को पकड़ के चलो आप, मैंने तो सुना है दस दिन पहले भी हो सकता है एडवांस बुकिंग ओपन। तो अगर पाँच से तो भाई ज़्यादा टाइम नहीं रहेगा और जल्दी में ना तगड़ा बुकिंग शुरू हो जाता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। और बड़ी फिल्मों का ऐसा ही रहता है। आप देख लो वाई आर एफ वाले भी चार चार दिन पहले ही कर देते हैं। तो एडवांस बुकिंग का कोई बहुत बड़ा झमेला या इशू नहीं है रे भाई। वो डंकी का जो या सलार का जो एडवांस बुकिंग है कब हुआ था, एक वीक पहले ही तो हुआ था। ऐसा नहीं कि भाई चलो दस बीस दिन पहले से ही कर लेते, कुछ तक उसका कुछ फ़ायदा नहीं होता है मेकर्स को भी, या फिर उसको अगर आपको लगता है कि भाई उससे ज़्यादा कलेक्शन हो जाएगा, कैसे होगा? कुछ लोग ज़रूरी थोड़ी कि डे वन का एडवांस बुकिंग सब करेंगे, कुछ लोग डे टू का करेंगे, कुछ लोग डे थ्री का। तो ये गलत है भाई, सिंपल बात है। जितना ज़्यादा लेट एडवांस बुकिंग हो उतना ज़्यादा कभी-कभी क्रेज़ बढ़ता है। हाँ, कुछ फिल्मों के मामले में गड़बड़ ये हो जाती है कि कुछ लोग ये बोलते हैं देखो कि यार एडवांस बुकिंग थोड़ा पहले शुरू कर देना चाहिए था, कुछ फिल्मों के बारे में हुआ है। पर क्या है, जिनका हाइप ऑलरेडी तगड़ा रहता है ना, अब एक सिंपल लॉजिक देखो, Maidaan नौ बार पोस्टपोन हुई है आज तक, तो उसका कुछ तो हाइप तगड़ा है भाई, ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नहीं। बड़े मियाँ छोटे मियाँ का बहुत खतरनाक हाइप है, मैं भी एग्री करता हूँ। तो जितना ज़्यादा हाइप है ना, तो वो ज़्यादा ही हाइप रहने देने के लिए ही तीन तीन चार चार दिन पहले भी अगर एडवांस बुकिंग शुरू हो जाएगा ना, हालांकि इनका एक एक वीक पहले हो जाएगा कम से कम, पकड़ के चलो, मैं तो दस दिन पहले ही प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि एक तारीख से हो जाएगा, दस तारीख को मूवी रिलीज़ हो जाएगी, तो आप ये मान के ही चलो। और ये गलत है, ये आपका मतलब कुछ लोगों ने जो पूछा था ना कि उसका कुछ फ़ायदा कुछ नहीं होता है, उल्टा भाई ज़्यादा लॉस होता है कि बहुत ज़्यादा पहले कर दिया एडवांस बुकिंग शुरू, तो उसका कुछ फ़ायदा ना। और होता क्या है मालूम है, और ये लोग क्यों नहीं करते, मैं उसका भी रीज़न बता देता हूँ। बाय चांस मान के चलो कि आपने भाई पंद्रह दिन पहले कर दिया एडवांस बुकिंग शुरू, होता क्या है मूवी आने तक ना वो क्रेज कभी-कभी कम हो जाता है कि मतलब लिमिटेड हो जाते हैं बुक टिकट्स, तो ऐसा लगता है कि अरे भाई पंद्रह दिन से हो रहा है एडवांस बुकिंग फिर भी इतना ही हुआ, तो ये लोग वो भी रिस्क नहीं लेना चाहते।
तो बॉलीवुड है भाई, उनका दिमाग सही है, ऐसा नहीं कि वो बराबर करते हैं। तो, तो आप एक वीक पकड़ के चलो, मेरा मानना है। लेकिन क्योंकि अगर क्लैश हो रही है तो दोनों का एडवांस बुकिंग एक एक तारीख से शुरू हो जाएगा, Maidaan हो या बड़े मियाँ छोटे मियाँ हो, 10 तारीख को फिल्म रिलीज़ होगी। तो जो लोग मुझे पूछ रहे थे कि आप अंदाज़ा तो दो कि एडवांस बुकिंग कब होगा, तो एक तारीख पकड़ के चलो भाई, वो एक महीना डेढ़ महीना पहले या 15 दिन पहले पॉसिबल ही नहीं, नामुमकिन। टेक केयर गाइस, शेयर करो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा।